नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शबी को बता दें कि आज शाम के पांच बच कर पचपन मिनट के उपरांथ आप शबी के जुनकाल में होने वाले हैं बहुती बड़े महत्पुन बदलाव जिहां दोस्तों हम आप शभी को बता दें कि दोस्तों या शमय आपके लिए बहुत ही महत्पुन शमय रहेगा जिहां दोस्तों या शमय जो घटना होने वाली है आपके लिए पूर्ण रूप्शे अच्छा रहेगा पर दोस्तों हम आप शभी को बता दें कि यश्य में आपको कुछ बातों का धियान रखना होगा यश्य में आप शिवी के जिवनकाल में आपको दो बड़े महत्पुन चमतकार दिखने को मिलेंगे पर दोस्तों कुछ महत्पुन शावधनिया आपको यश्य में रखना होगा जिया दोस्तों एक प्रकाश्य के हैं क आप इन शबी से बिल्कुली लड़कर शबलताओं को हासिल करने वाले हैं इसलिए दोसों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुली ध्याश दिखेगा जे दोसों एक शाथ तो दो मुशिवत का आपको शामना भी करना पड़ेगा और दोसों उश्य में आपको शमिश्याएं हो शकती है लेकिन दोसों इश्य में अगर आप गलत निरले लेंगे तो दोसों आगे चल कर शमिश्याओं का शामना आपको करना पड़े जाएगा जे दोसों इसलिए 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 आप शाही निरले के चलेंगे कौनशे आपको कारी करना है कौनशे कारी नहीं करना है ताकि आप दुमधाओं के बीच में शही शलमत बाहर आ जाएं और जो भी शमश्य आपकी जुनकाल में है दोस्तों उनका आप शामना करके उनसे बाहर आ जाएं जे दोस्तों इसलिए आपको यह श्मय कौन सा कारे करना है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इशारी बात बताने वाले हैं इसलिए दोस्तों इन शबी बातों को आप बिल्कुली ध्यान से सुनेगा जे दोस्तों हम आप श्मय को बताएगा कि यह श्मय जो भी श्म शुक्तों से आप बच जाएंगे और दोस्तों आप कौन से छेत्र में आपको अधिक तरकी एश्मी मिलने वाला है कौन से छेत्र में आपको कौन से चमतकार देखने को मिलेंगे शादी साथ दोस्तों उसके बारे में हम इस्तार्श इस वीडियो में बताने वाले हैं दोस्तों आप शुबे को बता दें कि आप शुबे को बस यहीं विन्यती है कि आज सके इस वीडियो को आप विल्कुल ही ध्याँशी दिखेगा अगर आप ईशुवर को मानते हैं, भगवान भूले नात को मानते हैं, तो दोस्तों कमेंड बोक्ष में शच्चे मन्स से हर हर महादेव जरू लिखेगा, शादि दोस्तों चैनल ते अगर आप नए हैं, तो दोस्तों चैनल को सब से पहले शब्सक्राइब कर लेज़ेगा क्योंकि दोस्तों आपकी राशी से जुड़े लाखों लोग इस चैनल पर जुड़ चुके हैं अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों समय शमय पर आपकी राशी जुड़ी शबी जनकारिया आपको मिलेंगी शबी राशी फल मिलेंगे जी है दोस्तों तो आई दोस्तों बात कर से हैं दोस्तों आप शबी को बता दे दोस्तों आपके लंबे शमय शमय शिर आपके शाथ लगतार बनी रहती है दोस्वों अगर आप इन बातों का ध्यान देंगे अगर आप पिछले जिवनकाल को एक बार गौर से जहांगेंगे तो दोस्वों आप उनमें दिख पाएंगे कि पिछले शे में आपके जिवनकाल में उतने तकलिफें नहीं थी इतने शुमेशाई नहीं थी आप एक अच्छे जिवनकाल को जी रही थी जिवनमें शबकुष ही चल रहा था आप अच्छे कमाई कर रहे थी फिर परिवार में शबी लोग किशी तरह खुश थे जे दोसों और दोसों अभी एशा हो गया है कि दोसों आपके जुनकाल में मानूख खुशिया रूट सी गई है एक नए ने शत्रू बनते जा रहे हैं आप जहां भी कार कर रहे हैं वहाँ पर आपको नुक्षान देखने को मिल रहा है दोसों आप बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं मेहनत से आप कभी पीज़े नहीं अड़ते हैं जे दोसों आप चाहते हैं कि मेहनत से हम अपने जुनकाल की शारी खुशिया को पाश रखते हैं जी दोस्तों लेकिन दोस्तों शमी के शार साथ आपके हे आतों कुछ ऐसी गलती होती है कुछ इसे अंजान से चुक हो जाती है जिनके कारण दोस्तों आपको शमश्याएं घेर लेती है पर दोस्तों फिर आप उन्हीं शमश्याओं में फश कर अपने शारी जो भी उपयोगी चीज है एक प्रकार से कहें जुनकाल के शुक्षिवदाय की वस्तु अपने जुनकाल में आप जिस इसको पाने की चाहर रखते थे दोस्व उन शारे कारियों से आप धीरे-धीरे पीचे हटते चले जाते ही और मुशिबत आपके जुनकाल में इस प्रकार आ जाता है जिसे दोस्व आपको लगता है कि हम बाहर नहीं जा सकते ही जिहां दोस्व हम आप शुबी को बता दे कि दोस्व अब आपको अपने युनकाल में परिशान होने की आफशक्ता नहीं है कि दोस्व समय के शार्द गरहों के इस्तिती बदलती है शमे के शार्द व्यक्ति का जिवन में बात करेंगे और अब आपको कौशी कलती नहीं करनी है उसके बारे में बात करेंगे शाधी शाध दोस्तों अब आपको कौशी बातों का ध्यान रखना है ताकि दोस्तों फिरे से आपके जुनकाल में कोई शमश्याए ना आए और ना ही आपके जुनकाल में कोई श्यमुश्य बताए जिन से आपको अपने कारिभार छोड़ना पड़े जिन से आप तंग हो जाते हैं जियां दोस्तों तो दोस्तों वीडियो को बहुत ही ध्यान और बिल्कुल ही मन लगा कर ध्यांश दिखेगा तो ऐसे दोस्तो शोना भी छुदेते हैं तो दोस्तों वा मीटी बन जाता है कहने का तात पर यही है कि आप जो भी कार कर रहे हैं उनमें आपको श्यमुश्य बताए हाथ लग रही है आप एक श्यमुश्य आपको श्यमात कर पाते हैं तो दोस्तों दूसरा श्यमुश्य आपके श्यमुश् मुश्किल से धन संचे नहीं कर पा रहे हैं दोस्वों पेशे आपके पास तिपते नहीं है पेशे इधर से आते हैं तो दोस्वों पेशा उधर चला जाता है और बहुती मुश्किल से मेहना से थोड़ी बहुत धन अगर आप शंचे कर लेते हैं धन कमा लेते हैं तो दोस्व वह पेशा भी आपके पाश नहीं रह पाता है वह पेशा भी किशी शमेश्याओं में बिग्न बदाएं में खर्च हो जाता है वेरत में भी वह पेशा आपके खर्च हो जाती है जो कि आपके लिए जरूरत नहीं थी उन्हें में भी आपका पहिशा चला जाता है लेकिन दोस्तों आज के बाद इन शमेश्याओं को आप शमाप्त कर पाएंगे और यह शमेश्याओं आपकी जुनकाल में अब शमाप्त होने भी वाले हैं और आप इने अपने आँखोशे भी देख पाएंगे और दोस्तों जिन्दगी में आपके यहाँ शे जो है परवल मोकी मिलने के शमाप्त बढ़ने वाली है दोस्तों हम जानते हैं कि आपके जुनकाल में अभी रोजगार कारोबार वैपार में लगातार बहुती बड़े बड़े अर्चने आ रही है एक शी बढ़कर एक मुश्यूवत है आपको देखने को मिल रही है दोस्तों अब जो भी कोई नई कारोबार की शुरुवात करना चाहते हैं आपको लगता है कि कल परश्रूप चे शुरुवात करेंगे तो दोस्तों जिसे ही शुरुवात करने वाले होते हैं उसके पहले ही कोई नई कोई शी मुश्यूवत आपके शामने खड़े हो जाती है और दोस्तों आप जो भी कारोबार शुरुव करना चाहते हैं उनमें आपको बाधा मिल जाती है जिए दोसों एश्य में आपको क्या करना है इनमें निराश नहीं होना है जिए दोसों निराश होने शे लोग अपने किश्मत का रोना रोते हैं कि हमारे किश्मत में यह चीज नहीं थी दोस्तों एश्य में आपको क्या करना है अपने गलतियों को देखना है कि आगर आपने क कभी-कभी शिखाते हैं और वही लोग आपको आत्म सम्मान को ठेज भी पहुंचा रहे हैं जी है दोस्तों इस बात का आप ध्यान रखें आप भूल जाते हैं कि ये लोग हमारी अपने हैं लगे दोस्तों इन बातों को आप याद रखें जो भी आपकी जुनकाल में इशा व लगयाभी करते हैं जीह दोस्तों जिन से आप तकलिप में जाते भी हैं तकलिप में आपको बहुत गरों की इतिती बदल रही है रुजगार कारोबार में अर्चने आ रही थी दोस्तों उश्य आपको शूटकारा मिल जाएगा जी है दोस्तों ये जो यात्रा है वह शुखदाक रहेगा और जिस कार के लिए आप जाएंगे दोस्तों वो कारे आपका श्रिम्पन होगा शाथिशा दोस्तों हम आप शुखदा दे कि याश्य में आपको कोई इशा इंशान होगा जो आपको परिशान करने के लिए शड़ित रचेगा जलन के भावनावा अपने मने में रखेगा आपको कहेगा नहीं क्यों दोस्तों हम आप शुखदा दे कि आपने अपने जुनकाल में जो भी कुछ हासिल किये हैं वो आपने दिन रात मेहनत करके आशिल किये हैं आपको विराशत में कोई इशा धन प्राप नहीं हुआ है जिनसे आपने जुनकाल को अच्छी तरीके शुवाइधित कर सकें आपने दिन रात मेहनत करके जो भी शारे धन को अरजित किये हैं दोस्तों यहीं तरकी देख कर आपके कुछ अपने ही लोग आपके शत्रू बन रहे हैं और शत्रू बनकर बेठे भी हैं आप शे जलन की भावना वह रखते हैं पर दोस्तों आप शे यहीं बनितिक करेंगे कि जो भी कुछ लोग एशे हैं जो आपके मुह पर अच्छे बो करते हैं अंदर यंदर आपके लिए कोई चिसे शणिद्र रचते हैं ताकि आपके आने वाले आगे की जो भी कारे हैं उनमें बिगमत आया जाए तो दोस्तों इसे शमलना आपको बहुत ज़्याद आउश्यक है आप मुह पर तो किस्टी के कहने ही शकते लेकिन दोस्तों आप शबी को बताते हैं कि आप इन बातों के ध्यार रखें कि पिछले शमय में जो भी आपके शाथ गलत हुआ है उन्हें शबी से आपको चुटकरा मिलेगा याश्यक में आपको पनेवानी पर श्यम बनाकर रखना है पर दोस्तों याश्यक में आपको जो भी बोलेंगे दोस्तों नए कारबार की शुरुआत कर रहे हैं नए किसी भी जूनकाल में आप जा रहे हैं तो दोस्तों याश्यक में अपने शब्दों पर आपको चैन करना होगा शब्दों को शोच समझ कर ही बोलना होगा खिशे अभद्र शब्द का आपको परियोग कहीं पर भी नही शाति-शाद दोसवें यश्मे अपने بडे पोजरनों का आपको शमान भी करना है इस बात कर देल रखे दोस्तों इस यह होता क्या इस यह गुरु गरा जो है मजबुत होता है शाति-शाद सब्सक्रामे है शिन देब भी पर्षन होते हैं तो दोसों इन बातों के अध्यान रखें, शादी साथ दोस्तों एक बात और ध्यान रखें, कि याश में अगर आपके जुनकाल में कोई इसे जरुत मन्द व्यक्ति है, जो कि आप शी शाहरा मांग रहे हो या या पिर शाहरा के लाइक हो, दोस्तों आप जितना कर शकते हैं, जितना आपके मनशी आपके दिल से आपके हिर्देश हो शकता है, दोस्तों उतना आप उनको शहयोग कर जिएगा, दोस्तों आपके छोटा शहयोग आपकी जुनकाल में आपके ग्रहों को इस्तिति को वश्युदार देगा, इस बात का आप अध्यान रखें, शादी साथ मापशी भी को बदाया देख यश्मी, कोई भी गर आपको परिशान करना चाहता है, तो दोस्तों आप उनकी बातों में बिल्कुल भी मतलगीगा, दोस्तों बहकाओ में आकर आप अमेशा गड़बर कारी को कर देते ही, यश्मी आपको अपने कारियों पर शावधनी रखन हैं, और दोस्तों एकर आप शमल गए, तो दोस्तों आप बहुत अच्छे इंसान बन जाएंगी, वरना दोस्तों अगर आप इन बहकाओ वेले लोग के शाथ लगेंगे, तो दोस्तों ये आपको बदनाम करने की भी शाजिस रख सकते हैं, आपके कारियों को भी बदनाम कर आपके इजद परपज्चा को भी ये मिटा शकते हैं, तो दोस्तों आप इनकी चलांकी शे बचेगा, कुछ इसे अपने ही लोग हैं, जो दोस्त बनकर, जो अपने बनकर आपके लिए शतुर्ता कर रहे हैं, आपके लिए मुश्पिते खड़ी करने की जो है शनिंतर रच तो दोस्तों इसे लोगों शे आपको बस बचना होगा, जी हैं दोस्तों, अगर यश्मे आप अपने इन सभी चीज़ों से बच जाएंगे या फिर इन लोगों से दूर हो जाएंगे, तो दोस्तों आपके इनकाल में मिलने वाली है, दोस्तों वो आपको बहुत ही अश्व भरने वाली है जिया दोस्तों आप शिभी को बताते हैं कि कारभार में आपको इश्पल्दा मिलेगी धन की शमावनों यश्मिप आपको बहुत ज्यादा दिख रही है जिदो धन कमाने के कई शारे आपको रास्ते मिलेंगे कई जगहों से आपको अचानक इसाथ धनलाब क Wishश यह होंगी का शमिप धनलाब के शमिप प्राप्ठी इह देख रही है जैदी कुछ बलाब कि श्बर सेंट्री को शारे चाल अकर शてब करता हैं दोस्तों स्यर साथ पक्रक्ष भी आपको कुछ धनलाब होने की शमावना दिख रही है कोट के शमंदी जो भी आपके मामले है वे आपके प्रक्ष में होने वाली है जे दोसों अकात्मिक धनलाब की प्राप्ति भी आपको एश्मे दिख रही है जे दोसों जैसे कि आगर आप किसे सरकारी शिवारत में कोई पैशा इन्वेस्ट किये हैं दोसों वहाँ से आपको खाश्मिक धनलाब हो सकती है यह है तो दोसों ज्यूअ पेशा आप सोचे थे कि वह पेशा चला गया वो पेशा वापश नहीं रहा मिलेगा भिचा आपको जो उनकाल में शबसे उंच्चा बना देगा जी हमद्यों बहुकआ प्षियर में आपको उच्जपद मिल सकता है अगर आप किशी कारेमे कारवत हैं तो दोस्तों इसमे आपको परदन्थि मिल सकती है आपके कार्यों की जो यह शाहरना भी होगी बहुत यह आपका शेमान करेंगे शादि शाद दोस्तों यश्मी आपके शमाज में आपका इज़र परिष्टा बढ़ने वाली है जी है दोस्तों समाज में आपका एक उसे पहचान होगा कि दोस्तों यश्मी आपके जुनकाल में भगवान भोले नात प्रेशन लो हुए है एक प्रकाश्य के हैं तो भगवान बहुले नाथ आप पर महरबान हुए है जो गर्भा के जती है इनमें शाप शाप दिखाई दे रहा है कि आपको अपने जुनकाल में जो भी आपके जुनियर के वेक्ति है उनसे सयुग मिलेगा और उनसे मिला शुयूग आपको बहुत दी बड़ी उंचायों तरक लेकर जाएगा जिहाद दोस्तों शाथे शाथ दोस्तों हम आप शुबए को एक बात बताना चाहेंगे कि आपको दोस्तों जेसे कि हमने आपको पहले बताये हैं कि याश में आपकी अपने ही आपके लिए शत्रू बनने वाले हैं तो दोस्वों अपने लोगों से आपको बच शावता रेना है हलांकि दोस्वों आपके उपर भगवान भुलिनात तर्शन हुए हैं दोस्वों तीनों लोग के मालिक भगवान भुलिनात हैं जी दोस्वों इनके आपके शाथ हमनिशी को या आपका बाल भी बांका नहीं कर सकता है लेकिन फिर भी आपको थोड़ा शावधनी पत्ना होगा या इसमे आपको अपनी जुनकाल में पत्नी और बच्चे के खिलाब आपको भढ़का शकता है और दोस्रों शाथ ही शाथ याश में आपकी पतनी और आपके बच्चे को भी आपके खिलाब भड़काया जा रहा है तागे दोस्वों घर में किशित ना किशित रखा प्रिगन बदाया हो कलेश हो आप शी मदबेद हो जिनसे घर टूर जाए और दोस्वों आपकी तरक्की को वो इन्षे रोख सके जे दोस्वों इसे ने कोई मुशिवत आजाए तो दोस्वों इसे लोगों से आपको बस शावधा रहना है इसे लोगों से आपको दूरी बना कर रखना होगा और दोस्वों यहां तक कुछ बातों का आपको विश्यश ध्यान भी देना होगा जो शामने आपका हितकारी होने का दिखावा करत यहां दोस्तों एक और महत्तुन बात हम आप शुपी को बता दें कि को इंशान अगर चुगली करने वाला इंसान है किशी और का बुराई आपके पास आकर कर रहा है तो दोस्तों इस बात का ध्यान तक है यह बात तो तय है कि आपके जाते ही आपका भी बुराई किशी और की पास करेगा दोस्वों यहां बहुत ही महत्पुन बात है जो कि दोस्वों सत्य बात है कड़वा है लेकिन दोस्वों ये शत्य है अगर कोई इंशान आपके पास आकर किशी का जो है चुगली कर रहा है तो दोस्वों जाहिर्शी बात है कि आपके जाते ही वो आपका भी चु बाज के जोवी लोग हैं आपको भड़काएंगे जी हां दोसों दोसों एक दो बड़ी ही मैत्पुन बाद है जिस पर आपको ध्यान देना होगा दोसों यश्मी गुप्त रुप से शत्रु तयार हो रहा है आपको नुक्षान करना चाहता है आपको किशी भी हद तक कोई भी घटना हो शकता है यहां तक कि आपके उपर भी बड़ी घटना करने का शंकेत है तो दोसों यश्मी आपको शुर्यास्त की बाद घर्षे कम ही निकलना ब्यहतर होगा जियेख अग्यात लोगों की शाथ बैठना उठना आपको बंद करना है जिये दोसों आपको कि किशी के भी पास अंजालों के पास नहीं जाना है किशी भी अग्यात इंसाम से के जोए शाथ खाना पीना आपको नहीं करना है दोस्तों इस बात के ध्यान रखें किशी भी अग्यात के शाथ आपको कहीं पर भी नहीं जाना है एक और बात हम आप शुपी को बता दें कि दोस दोसों यह बात अपने घर तक ही आप श्मित रखें तो आपके लिए बहतर होगा और दोसों एक दो बातें हम आपको यहाँ पर और बता दें जो कि आपको भिशे सुर्प से इन्हें ध्यान में रखना होगा कभी भी अपने कमाई के बारे में किशी को आपको नहीं बताना है एशा बताएंगे तो दोसों उनमें आपको मुश्यपतें आशकती है दिक्कतें आशकती है लोग आप शे जनना शुरू कर देंगे तो दोसों लोग आप शे नहीं बलका आपकी रूतवे आपके पेशे आपके रहन शन और आपके दिखावे शी जलते ही दोसों एश में आ जिनसे आपको दोस्तों बचना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। जिनसे आप अपने आपको भी रोक नहीं पाते हैं। लड़ाई जगडे में खुद को रोक नहीं पाते हैं। घर में शुमिश्या आही जाता है। तो दोस्तों इन बातों का बहुत आपको ध्यान शादे दोस्तों हम आप शिव को बता दें कुछ यह सेवधानिया आपको बतनी है जिसे आपको भागी और किश्मत का शात मिले दोस्तों यह श्मी आपको अपने जुनकाल में कभी भी किशी औरत का आपमान नहीं करना चाहिए चाहिए वह और आपकी माह हो बेहन हो या फिर शमाज में कोईशी इस्तरियां हो जो कि आपके लिए अच्छे शोभाव रखती हैं दोस्तों निशबीक आपको आपको अपमान नहीं करना है पिश्य आपके भागे खराब हो जाता है तो दोस्तों इस बात कर दें रखें जिंदिकी बर समयश्य आती रहती है किसी भी चेत जिए दोस्तों किशी औरत का अपमान नहीं करना है किशी भी बेजवान जानमर या फिर सिसु कोई भी कोई भी हो दोस्तों उन्हें आपको नहीं मारना है उन्हें परिशान नहीं करना है किसी भी बच्छे के ऊपर आपको बेवज़ा की जो है परिशाने नहीं डालने है सा लक्षमी को आप घर्षी बिदा कर रहे हैं और पेशे की दिक्कत भी इन से आती रहती है आर्थिक समश्याय होती हो जाती है आर्थिक सती कमज़र होने लगता है दोस्तों अगर आपके रुजगार कारूवर में जो है किशी परकार की अर्चने आ रही है एक से बढ़कर एक म आ रही है दोस्तों वो शिमाप्त हो जाएंगी रोजवार आपको फिरिश्य मिल जाएगा दोस्तों इस बात कर दिन रखें शारिशा दोस्तों घर में जो भी ग्रीक कलेश है परिशानी आ रही है उनके लिए आपको शिवलिंग के ऊपर कचे दूद में जल मिलाकर शिवलि दोससें अच्छे रिष्ट नहीं आ रही है और कभी कभी रिष्ट या तो तो इसरों एक आपको क्या करना है आपको महादे और पारवती का एक शात मुर्ति की पूजा आपको करना है जो भी फोटो है घर में है या फिर मंद्री भी आप जा सकते हैं महादे और पारवती एक शात के जो भी चित्र है उनको आपको पूजा करना है जी दोस्तों आपको जल्दी ही अच्छे जिवन साथी आपको मिल जाएगी और दोस्तों बिभा में जो भी शमयशा हैं वो शमापत हो जाएगी चीह दोसों शाथिशा दोसों आपको बता दें और दोसों गर आप एक अच्छे इस्तरी हैं तो आपको शोला शोमवार का वुरत रखना चाहिए दोसों इससे जल्दी ही आपकी बिवाश शंपन हो जाएगा और अच्छा शोवर आपको मिलेगा तो दोसों यश में आपको उपने जुनकाल में शत्रियोश शादना रहना है पुरीने शारे उपाये को करना है किशमत आपके शाथि देने वाले हैं लाब के शारे मोके आपके लिए बहुती परवल हैं लाब आपको बहुती महत्मुन मिलेगा जो कि आपके घर परिवार को खुश कर देगा तो दोस्तों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शबी का धन्यवाद अपने उनकाल में आप खुश रहें मंगल में रहें